जी नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का vedic maths के इस नए एपिसोड में। और जी मेरा नाम है shantanu shukla, मैं आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं बैंकर्स अड्डा डॉट कॉम के ऑफिशियल यूट्यूब प्लेटफॉर्म Adda247 पे। आज square root निकालने के एक बहुत ही बेहतरीन अप्रोच हम लोग सीखने वाले हैं। वास्तव में अप्रोचेस बहुत सारी होती हैं, जिस अप्रोच को हम प्रैक्टिकली और आसानी से अपनी हैबिट में उतार सकें और वो बहुत प्रैक्टिकल हो, जिनका यूज़ हमें लगता है, तो कहीं ना कहीं वो चीज़ें हमारे लिए सीखना आवश्यक होता है। तो square root की जितने की ज़रूरत होती है, बहुत बड़ी नंबर का नहीं, लेकिन जितने की हमारे एग्ज़ाम में ज़रूरत होती है, हमारी आम कैलकुलेशन में ज़रूरत होती है, उसके लिए एक बहुत ही बेहतरीन अप्रोच है। आ, मतलब आगे से मतलब वही है ना कि अगर आप एक बार सीख गए तो आप इन्हीं को इस्तेमाल करेंगे, बहुत ध्यान से देखेगा। इसके लिए हम ये चाहते हैं कि आपको एक से लेकर के पच्चीस तक के स्क्वायर याद हो, और ऐसा हम लोग अगर बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की, तो ऐसा हम कर सकते हैं। हमें एक से लेकर के पच्चीस तक के स्क्वायर याद होने चाहिए और उसके बाद तो आप सारे के सारे स्क्वायर लिख दोगे तुरंत के तुरंत। उदाहरण के तौर पे शुरू करते हैं, ठीक है जी। अब बहुत ध्यान से देखें, अगर हमें इस नंबर का स्क्वायर निकालना है तो हमें सिर्फ ये देखना है कि हमें जो भी नंबर हमें कंसीडर करनी है, अभी वो देखो कि पचास के स्क्वायर के आसपास है या सौ के स्क्वायर के आसपास, ठीक है ना, इसी के आसपास की ज़रूरत होती है। तो पचास का स्क्वायर पच्चीस सौ होता है, सौ का स्क्वायर दस हज़ार होता है। तो देखो पच्चीस सौ के ज़्यादा करीब या दस हज़ार के ज़्यादा करीब, तो दस हज़ार से तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, दस हज़ार से तो गैप बहुत ज़्यादा हो जाएगा, यानी पच्चीस सौ के ज़्यादा करीब है। तो पच्चीस सौ के ज़्यादा करीब है तो हमें सिंपली क्या लेके चलना है, पचास। पच्चीस सौ का square root पचास, square root पचास होता है। अब बस इतना देख लो, ये बताओ मुझे कि, और ये जो पच्चीस सौ से तो ज़्यादा है ना, ये जो नंबर लिखी है एक्चुअल में पच्चीस सौ से ज़्यादा है। अब मुझे इतना बता दो कि ये सिक्सटी नाइन किसके लास्ट में आता है? आपको एक से पच्चीस तक के याद है तो सिक्सटी नाइन किसके लास्ट में आता है? तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर होता है, थर्टीन स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन। तो हम इससे आगे एक्स्ट्रा कितना लेंगे, थर्टीन ले लेंगे और आपका जवाब सीधा सिक्सटी थ्री के बराबर। अब यहाँ पे आते हैं, अब ये पच्चीस सौ के ज़्यादा करीब है दस हज़ार के, तो आपका जवाब पच्चीस सौ के ज़्यादा करीब है ना। पच्चीस सौ का square root पचास लिख लिया और अब इसके बाद चूंकि पच्चीस सौ से एक्स्ट्रा है तो हम ये देखेंगे कि ये लास्ट में चौबीस कहाँ आता है भाई। तो अठारह के स्क्वायर के लास्ट में तीन सौ चौबीस, यानी अठारह के स्क्वायर के लास्ट में चौबीस आता है, तो अठारह एक्स्ट्रा हो गया, जवाब आ गया सिक्सटी एट के बराबर। ऐसे यहाँ पे देख लो, ये भी हमारी पच्चीस सौ के ही ज़्यादा करीब है, है ना, पच्चीस सौ के ज़्यादा करीब। तो पच्चीस सौ, आप इसको तो पचास और सौ दस हज़ार दोनों से निकाल सकते हो। फिलहाल हम पचास वाले कंसीडर करके पचास से ही लेकर के चल रहे हैं। तो पचास का स्क्वायर कितना हो जाएगा, आपको हो गया मतलब पच्चीस सौ, तो पच्चीस सौ का square root पचास लिख लिया। अब बस इतना बता दो कि जो ट्वेंटी नाइन लिखा हुआ है, ये ट्वेंटी नाइन किसके लास्ट में आता है, तो आपका जवाब होगा तेईस का स्क्वायर होता है पाँच सौ उनतीस। तो कितना एक्स्ट्रा दिख रहा है हमें, ट्वेंटी थ्री दिख रहा है, और इस तरीके से जो जवाब आएगा पचास और तेईस जोड़ोगे तो जवाब आ जाएगा हमारा तिहत्तर के बराबर, ठीक है जी।
ऐसे ही एक और एग्जांपल देखते हैं हम लोग। मान लीजिए इस जगह पे आए तो यहाँ पे हमें सात हज़ार दिख रहा है और ये दस हज़ार के ज़्यादा करीब है, तो हम यहाँ पे क्या कंसीडर करके चलेंगे, दस हज़ार का square root सौ। अभी ये दस हज़ार से कम है तो हमें यहाँ पे घटाना पड़ेगा। और ये देख रहे हैं कि यहाँ पे लास्ट में कितना लिखा, फिफ्टी सिक्स। किसके स्क्वायर के लास्ट में आता है, सोलह का स्क्वायर दो सौ छप्पन होता है ना, तो ये किसके लास्ट में आता है, सिक्सटीन के लास्ट में। तो सौ में से सोलह घटाओगे तो वैल्यू कितने के बराबर आ जाएगी दोस्तों, एटी फोर के बराबर। तो ये एटी फोर इसका आंसर रहा। सिमिलरली यहाँ पे देखते हैं भाई, ये भी दस हज़ार के करीब, तो सौ लेकर के चल रहे हैं हम लोग, घटाएंगे और नाइन्टी सिक्स किसके लास्ट में आता है आपको पता है, चौदह का स्क्वायर एक सौ छियानवे होता है। यहाँ पे चौदह घटाएंगे और ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, एटी सिक्स के बराबर आ जाएगी। मुझे लगता है आप समझ गए हैं, तो भाई इसका जवाब हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। बाकी इस तरीके की टेक्निक सीखने के लिए आप डेली vedic maths के शोज़ देखा करें, कोई भी एपिसोड मत मिस किया करें। और बाकी बैंकिंग के प्रीवियस ईयर पेपर का डिस्कशन हम लोग शाम आठ बजे कर रहे हैं। तो अभी आज के लिए इतना ही, खुश रहें आप सब, ख्याल रखें। Thank you so much.